दोस्तों किसी भी मोबाइल में जियो 4G से 5G कैसे एक्टिवेट करना है इस वीडियो के अंदर मैं आपको लाइव दिखाने जा रहा हूं। अगर आपके भी मोबाइल में जियो का सिम कार्ड लगा हुआ है तो इस वीडियो को देख करके दोस्तों आप अपने मोबाइल में जियो ट्रू 5G को एक्टिवेट कर सकते हैं और बिल्कुल फ्री में अनलिमिटेड इंटरनेट वो भी हाई स्पीड में चला सकते हैं। इतना फास्ट इंटरनेट चलेगा ना, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा 5G अगर आप एक्टिवेट कर लेते हैं तो। इसके लिए बस आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा और जो ट्रिक मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा उसे अपने मोबाइल में इस्तेमाल करना होगा। बस इतना सा काम आपको करना है। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप अपने मोबाइल में जियो ट्रू 5G को एक्टिवेट करेंगे, यानी कि 4G से 5G कैसे एक्टिवेट करेंगे। आइए मैं आपको लाइव प्रोसेस दिखाता हूं। वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना, ठीक है। हर एक पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो पूरा वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखना, तभी जाके आपके फ़ोन के अंदर 5G activate होगा। तो सिंपली करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में ये जो जियो का ऐप होता है, वैसे तो सभी के फ़ोन में होगा, अगर जियो का सिम कार्ड है तो ज़रूर आपके फ़ोन में ये एप्लीकेशन होगा जियो का, तो आपको इसे ओपन करना है, ठीक है। अगर आपके फ़ोन में ये ऐप नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ये जो माई जियो का एप्लीकेशन होता है, ओपन करेंगे तो इस प्रकार से दोस्तों आपके सामने ये ओपन हो जाता है। इसे आपको यहाँ से कट कर देना है, ठीक है, ये सब। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो आपका यहाँ पर पूरा प्लान दिखा रहा होगा जो भी आपने रिचार्ज वगैरह किया है, ठीक है। तो इसी के आगे जो आपका नंबर लिखा होता है, यहाँ पर एक एरो दिया हुआ है, देख रहे हो, इसी एरो के ऊपर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। चलिए हम इस एरो के ऊपर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको नीचे की तरफ चले आना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे कॉन्ग्रेचुलेशन करके एक मैसेज है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशन, और यहाँ पर जियो ट्रू 5G जो है इस प्रकार से ब्लिंक हो रहा है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर गेट स्टार्टेड भी लिखा हुआ है। तो सिंपली आपको इसी गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पे जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे, अब ये थोड़ा सा लोडिंग होगा तो आपको वेट करना है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए ये सभी पे ग्रीन टिक होगा तो जाके दोस्तों आपके फ़ोन में तुरंत 5G activate होगा। सबसे पहले था जियो वेलकम ऑफर, ये ग्रीन टिक हो गया है, ठीक है। उसके बाद हैंडसेट 5G, ये ग्रीन टिक हो गया है। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपका फ़ोन सॉफ्टवेयर अपडेट है या फिर नहीं, यानी कि आपके फ़ोन में जो सॉफ्टवेयर अपडेट आते रहते हैं वो अपडेट है या फिर नहीं, अपडेट किया है या फिर नहीं। अगर अपडेट नहीं किया है तो अपडेट now के ऊपर क्लिक करके अपडेट कर सकते हैं। अगर पहले से ही अपडेट कर रखे हो तो I have updated के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। अपडेटेड पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो आपको एक सेटिंग करने के लिए बोला जा रहा है, चेक your 5G setting. आपके फ़ोन में जो 5G setting है वो नहीं हो रखा है, तो आपको 5G setting करना है। तो 5G setting करने के लिए गो टू सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। आप डायरेक्टली दोस्तों सेटिंग पे आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर नेटवर्क एंड इंटरनेट के ऊपर क्लिक कर देना है।
यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, simply SIM card and mobile network के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर सिम को सेलेक्ट करना है, कौन से सिम में आप जियो का सिम चलाते हैं, कौन से सिम में आपको 5G activate करना है, ठीक है। तो हम सिम वन में चलाते हैं तो सिम वन को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर दिया हुआ है प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ये 4G, 3G, 2G पर सेट मिलेगा। तो इसे दोस्तों आपको 5G, 4G, 3G, 2G पर सेट करना है, ठीक है। ये जो ऊपर वाला है जिसमें 5G लिखा हुआ है, इस पर दोस्तों आपको इसे सेट कर देना है, जैसा कि आप देख लीजिए। इसे जैसे आप यहाँ पर सेट कर देते हैं, उसके बाद दोस्तों यहाँ का काम आपका ख़त्म हो जाता है। अब आपको वापस से दोस्तों बैक करके उसी एप्लीकेशन के अंदर चले जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए हम वापस से आ चुके हैं। अब वापस से दोस्तों आपको गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप वापस से क्लिक करेंगे ये फिर से दोस्तों चेकिंग में आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपका फ़ोन सॉफ्टवेयर अपडेट है तो I have updated के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख लीजिए सभी पर दोस्तों ग्रीन टिक आ गया है और यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है great you are 5G ready. तो अब आपको एक्सप्लोर ट्रू 5G के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर फिर से ये थोड़ा सा लोडिंग होगा और यहाँ पर आप देख लीजिए लिखा हुआ आ चुका है congrats you are upgraded to the 5G life. यानी कि दोस्तों आपके फ़ोन में जो 5G है वो यहाँ पर अपग्रेड कर दिया गया है, 5G को एक्टिवेट कर दिया गया है। आप यहाँ पर खुद भी देख सकते हैं, लिखा हुआ आ रहा है Jio true 5G congrats you are upgraded to the 5G life, ठीक है। यानी कि हमारे फ़ोन में 5G activate हो चुका है। और यहाँ पर भी दोस्तों नेटवर्क की जगह पर 5G, यानी कि जहाँ पर पहले 4G था ना, यहाँ पर अब 5G लिखा हुआ आ चुका है। यानी कि हमारे फ़ोन में 5G जो है पूरी तरह से एक्टिवेट हो चुका है। और यहाँ से दोस्तों आप चेक कर सकते हैं कि आपके मीन्स एरिया में 5G network है या फिर नहीं, वो सब आप यहाँ से मतलब कि चेक कर सकते हैं। तो फाइनली हमने अपने फ़ोन में कैसे 5G activate करना था वो पूरा मैंने यहाँ पर आपको दिखा दिया है। अब आपको यहाँ से बैक करना है। जैसे दोस्तों आप बैक करके आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं 5G trial unlimited लिखा हुआ है। यानी कि दोस्तों आप 5G trial को अब आप अनलिमिटेड अपने फ़ोन में इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर डाटा लिखा हुआ आ रहा है कितना भी आपका बचा है डेली का जो भी है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यानी कि जो पहले आपका 4G था उसे अब 5G में कन्वर्ट कर दिया गया है। इसके लिए कोई भी यहाँ पर चार्जेस नहीं लगा, बिल्कुल फ्री में ही दोस्तों हमें यहाँ पर अनलिमिटेड जियो ट्रू 5G मिल चुका है। समझ गए कैसे अपने फ़ोन में जियो ट्रू 5G को अनलिमिटेड इस्तेमाल करना है, पूरा प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो के अंदर लाइव दिखा दिया। तो अगर आपको भी दोस्तों ये ट्रिक और ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।